अलो फ्रेंड्स वेलकम आप यूट्यूब चैनल दा मॉबाइल सेटिंग आप जानते हैं कि शॉटकट एक ऐसी चीज़ जिससे आप अपने मॉबाइल को बहुत ही फास्टली ऑपरेट कर सकते हैं जिसका राम है quick launch menu जी हाँ quick launch menu मैं आपको आज इस super shortcut के बारे में बताने जा रहा हूं कि यदि आप अपने मॉबाइल में इस function को set कर लेते हैं तो जैसे ही आप अपने मॉबाइल से fingerprint के through मॉबाइल को unlock करेंगे आपको सिर्फ अपनी finger को drag करना है और जिस application पर आप लेकर जाएंगे वो application बहुत ही fastly open हो जाएगी आपको application select भी नहीं करनी पड़ेगी मॉबाइल को unlock करने के बाद डिरेक्ली आप fingerprint से access कर सकते हैं तो इस function का नाम है quick launch menu लेकिन इसके लिए आपको operation जानना बहुत जरूरी है तो मैं इस वीडियो में आपको operation बताने वाला हूं कि इस function को आप कैसे use करेंगे और कैसे इसे आप edit कर सकते हैं तो आई एक आप वीडियो को शुरू करते हैं और इस super shortcut के बारे में जानते हैं लेकर उससे पहले चैनल को subscribe किया है या नहीं किया है प्रीज एक बार चेक कर लें और नहीं किया है तो प्रीज सब्सक्राइब कर दीजेगा और bell icon को जरूरू प्रेस कर ले तो फ्रेंड जैसा कि मैंने आपसे कहा कि मैं आपको super shortcut बताने वाला हूं कि super shortcut के थुरू आप कैस और यहां पर आप देख सकते हैं जो second last option आ रहा है quick launch के नाम से आ रहा है जैसी है इसे आप tap करेंगे तो यहां पर कुछ animated option आपको दिखाए देगा जो कि आपको guide करेंगा कि किस तरी किसे आप कर सकते हैं उसके बद इसके लिए आपको edit करना होगा यहां पर इस function को activate करने के 5 function में से कोई एक चीज़ा आप रख सकते हैं जैसे कि मैंने अभी यहां पर mail के function को activate किया हुआ यानि कि Gmail को मैं चाहता हूँ एक function मैं और edit कर लेता हूँ कि मैं portrait के function को मैंने यहां पर edit कर लिया है portrait के function को उसके बाद यह apps edit करना चाहते तो apps के option पर आप tap कर दीजेगा उसके अलावा जो मुझे एक Netflix है मैं Netflix यूज करना बिसंद करता हूँ तो मैंने यहां पर सारी चीज़े add करनी है add करने के बाद यहां पर top में एक option आ रहा है right का symbol जैसे आप इसे drag करेंगे तो यह done हो जाएगा done होने के बाद इस function का का काम क्या है main process यह है यदि आप अपने mobile की main screen यानि की lock screen है आपके mobile पर lock screen होने के बावज़ूत भी आप जब fingerprint को access करेंगे और उसे आप hold करके रखेंगे तो यहां पर देखेगा नीचे की side जो मैंने 5 option चूज किये थे वो option यहां पर आ गए है जैसी मैं Google app पे ले जाकर इसको छोड़ूँगा तो यह automatic Google application को activate कर देगा एक बार मैं आपको दुबारे दिखा देता हूं जैसे ही मैंने अपने mobile में जो fingerprint unlocking का option है उसे आप tap और hold करके रखेंगे तो यहां पर भी same मैंने map के option पर ले जाकर tap किया तो map मुझे directly open करतेगा तो इस तरीके से आप इस super shortcut को use करके अपने mobile में जितनी भी application है उसे और ज्या जिससे मैंने super shortcut का नाम दिया है यह function आपको कैसा लगा प्लीज मुझे comment box में जरूर बता दीचेगा और video अच्छी आपको लगी हो तो प्लीज एक like तो बनता है thank you so much मेरे साथ जुड़े रहने के लिए please subscribe करे channel को ताकि ऐसी latest information आपको मिलती रहे thank you so much have a nice day हुआ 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 है